Question है the resistance of a resistor is reduced to half of its initial value. किसी resistor का रेजिस्टेंस जो है वो उसकी पुरानी value जो उसकी प्रीवियस value उससे half कर दिया गया है, is reduced to half. In doing so, और ऐसा करने में if other parameters of the circuit remain unchanged, बाकी के पैरामीटर्स को अनचेंज रखा गया है, उसको चेंज नहीं किया गया है, the heating effects in the resistor will become, फिर हीटिंग इफेक्ट कितना होगा resistor में। तो यहाँ पर आपसे पूछा है कि कितना होगा, यानी टू टाइम्स होगा, half होगा या one-fourth होगा या फिर फोर टाइम्स होगा। तो देखो यहाँ पर यह बात समझने की है कि जो रेजिस्टेंस है resistor का उसको half किया गया, लेकिन बाकी वैल्यूज़ जो कि बाकी पैरामीटर्स हैं उनको चेंज नहीं किया है, that remain unchanged. अब यहाँ पर बच्चों के दिमाग में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न ये आता है कि कौन सा फार्मूला लगेगा हीट का, क्योंकि हीट का जो फार्मूला हम लगाते हैं जनरली वो होता है H is equal to I square R T. लेकिन यहाँ पर तुम्हें ये चीज़ कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है अपना कि यदि रेजिस्टेंस चेंज हुआ है तो कहीं ना कहीं आई की value में भी चेंज होगा, जबकि यहाँ पर आपको दिया है कि सर्किट की जो बाकी पैरामीटर्स हैं वो रिमेन अनचेंज। तो हम यहाँ पर रादर देन आई हम क्या लेने वाले हैं, वी की value. तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, फार्मूला होता है H is equal to V square R T, ये आपको पता है, ठीक है। ये भी फार्मूला आपके एन सी ई आर टी में दिया है कि यदि आपको आर की आई की जगह वी लिखना है तो आपका फार्मूला क्या बनेगा, वी स्क्वायर आर टी. देखो आई स्क्वायर आर टी है, आई की जगह हमने आई की value क्या होती है, I is equal to V by R होता है, तो वी बाई आर का होल स्क्वायर हो जाएगा आर टी। अब यहाँ पर एक आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा और ये फार्मूला आपका आ जाता है, ठीक है। तो ये हमारा प्रीवियस value आ गई हीट की, initialvalue हीट की हमारी ये है initialvalue. लेकिन बाद में क्या किया है, आर को कर दिया गया है, आर डैश कर लेते हैं इसको, ये हो जाता है आर बाई टू। तो जब R dash R by two हो जाता है तो हमारा जो नया हीटिंग इफेक्ट होगा, जिसको हम एच डैश लिख सकते हैं, इसका फार्मूला हम लिखेंगे वी स्क्वायर। अब आर की value कितनी लिखेंगे यहाँ पर, आर बाई टू और मल्टीप्लाई टी। तो जो आर बाई टू है, जो उसके नीचे वाला टू है वो कहाँ जाएगा आपका, ऊपर आ जाएगा न्यूमरेटर साइड में। तो H dash is equal to two V square by R और टी। तो टू को हम बाहर कर लेते हैं, H square is equal to two और V square by R T, और ये क्या है आपका is equal to है एच के बराबर है। अब हम क्या लिख लेते हैं, एच डैश किसके बराबर हो गया टू, और वी स्क्वायर आर टी किसके बराबर है आपका, एच के बराबर, जो आपकी initialvalue है। तो टू एच, यानी कि जो initial हीटिंग इफेक्ट है उसका जो नया हीटिंग इफेक्ट है वो डबल हो गया, टू एच हो गया है। तो यहाँ पर क्या आ गया, टू टाइम्स, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। तो I hope अच्छे से समझा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.